आपके लिए एक बार फिर से यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत करता हूं। ये अनअकैडमी का यूट्यूब चैनल है और इस पर मैं आपका स्वागत करता हूं। आज एक बार फिर मैं आपके लिए लेकर के आया हूं sixty seventh BPSC sixty seventh BPSC का मैं प्रैक्टिस सेट लेकर के आया हूं और यह प्रैक्टिस सेट आपके लिए बहुत ही लाभकारी होगा। आप सभी से निवेदन है, आप सभी जुड़ें और आप हमारे साथ आ, सोनाली गुप्ता गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग सोनाली, और नीतू रानी खुश रहिए, खूब खुश रहिए बाबू। तो जो लोग अभी Rakesh Kumar ji good evening, Gaurav ji good evening बाबू, खूब खुश रहिए Gaurav ji, Amar Kumar ji good evening, Hrithik Singh good evening बाबू, ऋतिक सिंह गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग आप सभी को। तो आप सभी जुड़े, आप सभी जुड़े और इस तरह जो है राजा बाबू, मनीष कुमार सुमन जी, अनिल कुमार जी, आप सभी का स्वागत है बाबू, आप सभी का स्वागत है। और इस तरह जो है आप सभी, Manish Topo ji good evening, good evening, Deepu Yadav ji खूब खुश रहिए दीपू जी, अभिषेक कुमार कुशवाहा जी हेलो बाबू, प्रिया कुमारी खुश रहिए, ऋतिक सिंह बढ़िया है, ऋतिक बढ़िया है। अब आप लोग का जुलाई का session ये शुरू रहा है और चलता रहेगा इसी तरह। आप सभी जुड़िए। चंदन सिंह खुश रहिए बाबू, चंदन जी। तो आप लोग जुड़िए अधिक से अधिक। और हम आपको बता दें कि ये अनअकैडमी इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग platform है। Shahwani good evening, good evening बाबू, राजा बाबू, राजा बाबू गुड इवनिंग। और आप लोग जो है और इस तरह जो है आप लोग जुड़िए और हम शुरू कर रहे हैं आप लोगों के साथ, आप लोगों के साथ हम शुरू कर रहे हैं। और ये 67th BPSC के लिए प्रवीण कुमार जी जय हिंद बाबू, शशि भारती खुश रहिए बाबू, Lalu Kumar ji good evening, Amarkant Kushwaha ji, Rakesh Kumar ji. Exam date Rakesh ji अभी कुछ क्लियर नहीं है, अभी कुछ क्लियर नहीं है। शाहीन तारा गुड इवनिंग बाबू, प्रीति गुप्ता गुड इवनिंग आप सभी को, गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग।
जब एग्जाम डेट क्लियर हो जाएगा तो सबको पता चल जाएगा। ऐसे हवा में एग्जाम डेट नहीं बताया जाता है, इससे बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, ठीक है। तो हम लोग ऐसे नहीं बताते हैं, जब एग्जाम डेट निकलेगा वही करेंगे हम लोग, ठीक है। तो आप सभी तैयार। इम्तियाज खान गुड इवनिंग बाबू, good evening. Akanksha Saini good evening, Preeti Gupta good evening, Sain Tara सबको good evening, Ranjit Kumar ji good evening बाबू, रंजीत जी, आ, कुमार नीलमणि जी गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग। तो शुरू किया जाए क्या? तो शुरू किया जाए ये 67th bpsc का गर्दा। हाँ अगस्त लास्ट तो है, अगस्त लास्ट तो उसने बताया है bpsc ने, लेकिन एक्यूरेट डेट थोड़े बताया। अगस्त लास्ट, हाँ अगस्त लास्ट तो उसने कहा है, लेकिन एक्यूरेट डेट नहीं है। अगस्त लास्ट तक मान के चले कि bpsc ने अनाउंस किया है। 25 अगस्त को है, शाहीन तारा बोल रही हैं, कहीं से पता चला होगा 25 अगस्त। हाँ राकेश जी स्टार्ट कर रहे हैं, तो आप सभी तैयार हैं? आप सभी तैयार हैं? ये मेरा प्रोफाइल है, मैं आपको जीएस के लिए आपको प्रैक्टिस करा रहा हूं और मैं तुरंत आप लोगों के लिए थ्योरी क्लास भी लेकर के आऊंगा। पहले करंट अफेयर्स का क्लास लेकर के आऊंगा और उसके बाद थ्योरी मैं ले आऊंगा। अभी तो स्टार्ट हुआ है, बफरिंग तो नहीं हो रहा है शाहीन तारा, देखिए थोड़ा सा रिफ्रेश कीजिए। तो इस तरह जो है मैं आपका Educator आपके लिए लाया हूं आज का प्रैक्टिस session और शुरू कर रहे हैं। तो आज का पहला प्रश्न है आपके सामने, आज का पहला प्रश्न है आपके सामने, भारत में तटीय सीमा वाले राज्यों की संख्या क्या है? आज का पहला प्रश्न, भारत में तटीय राज्यों तटीय सीमा वाले राज्यों की संख्या क्या है? अजय कुमार जी खूब खुश रहिए बाबू, एकदम सही, एकदम सही। भारत में तटीय राज्यों की, तटीय सीमा वाले राज्यों की संख्या 9 है। Very good, very good, very good, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ ये 9 है बाबू, शाहवानी 9 है। अगला प्रश्न है आपके सामने, पादशाहनामा का रचयिता कौन है? अगला प्रश्न आपके सामने है, पादशाहनामा का रचनाकार कौन है? पादशाहनामा का रचनाकार कौन है? मध्यकालीन पुस्तक है, बहुत महत्वपूर्ण, और इसकी रचना जो है वो शाहजहां के शासनकाल में हुई थी। पादशाहनामा के रचनाकार कौन है? आ, बिल्कुल सही है, आ, सभी का सही है और सभी लोगों का सही है। आ, जो है अब्दुल हमीद लाहौरी की रचना है ये, पादशाहनामा अब्दुल हमीद लाहौरी की रचना है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से भारत की कौन सी नदी ज्वारनद मुख बनाती है? अर्थात डेल्टा नहीं बनाती है, ज्वारनद मुख को एस्चुअरी भी कहते हैं। तो कौन सी नदी अब खुश रहिए अक्की यादव जी। निम्नलिखित में से भारत की कौन सी नदी ज्वारनद मुख बनाती है? अर्थात ये कावेरी है, ये कावेरी है बाबू, ये जो है कावेरी है, कावेरी है, ताप्ती है, गोदावरी है, महानदी है। हाँ, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है वो ज्वारनद मुख बनाती है, डेल्टा नहीं बनाती, डेल्टा नहीं बनाती। वेरी गुड, खुश रहिए बाबू, बैडलेयर जी खुश रहिए। तो ये ताप्ती है, मतलब अरब सागर में गिरने वाली जितनी नदियां हैं, अरब सागर में गिरने वाली जितनी नदियां हैं, ये सभी जो है वो ज्वारनद मुख या एस्चुरी बनाती हैं, डेल्टा नहीं बनाती है। और बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली जितनी नदियां हैं, ऐसे ही याद करना चाहिए, ऐसे ही देखना चाहिए बाबू कि बंगाल की खाड़ी में कौन कौन नदी गिरती हैं। तो बंगाल की खाड़ी में जो जो नदियां गिरती हैं वो डेल्टा बन, जरूर बनाती हैं, अवश्य ही डेल्टा बनाती हैं। और जो अरब सागर में गिरने वाली नदियां हैं वो डेल्टा नहीं बनाती हैं। क्लियर है? हाँ, तो अरब सागर में गिरने वाली नदियां जो हैं वो अगर आप देख लें ऊपर से नीचे तक तो होगा साबरमती, ऊपर से नीचे तक देखिएगा तो साबरमती होगा, साबरमती के बाद माही होगा, है ना, माही के बाद नर्मदा होगा, नर्मदा के बाद ताप्ती होगा। ये सभी नदियां जो हैं ऐसे आएंगे। ताप्ती के नीचे फिर जो है वो मांडवी, जुआरी, ये सब होंगी, है ना, सरबती होंगी, ये सब कर्नाटक की नदियां। उसके बाद पेरियार होगी, केरल की नदी पेरियार। तो ये सारी नदियां जो हैं वो डेल्टा नहीं बनाती, ये सारी नदियां, हाँ ये सारी नदियां जो है वो एस्चुअरी बनाती हैं। क्लियर है? अगला, गांधी सागर बांध निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? अगला प्रश्न है, गांधी सागर बांध निम्नलिखित में से किसका हिस्सा है? बहुत बढ़िया इम्तियाज खान, बहुत बढ़िया बाबू। तो गांधी सागर बांध बिल्कुल सही है, चंबल का भाग है और चंबल पर तीन है बांध महत्वपूर्ण। गांधी सागर, गांधी सागर जो बांध है चंबल पर, ये एमपी में है। गांधी सागर बांध एमपी पर, एमपी में है। उसके बाद जवाहर सागर बांध है, जवाहर सागर है और ये राजस्थान में है। जवाहर सागर और राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर, राणा प्रताप सागर, ये सब दोनों जो है वो राजस्थान में। क्लियर है? तो ये ध्यान रखिएगा, ये सब दोनों राजस्थान में। और हीराकुंड बांध आप जानते हैं महानदी पर है, हीराकुंड महानदी पर भारत का सबसे लंबा बांध। सरदार सरोवर नर्मदा पर है, आप जानते हैं सरदार सरोवर नर्मदा पर है। क्लियर है? हाँ, निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है? अगला प्रश्न है आपके सामने, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न, हमेशा ये पूछता है, वीवीआई प्रश्न है, ये वीवीआई प्रश्न है, हमेशा पूछता है। हाँ महान, हाँ हाँ, केबुल लामजाओ राष्ट्रीय उद्यान स्थित है कहां? ये बहुत पॉपुलर सवाल है और आप लोग बताइएगा, यह भारत का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है जिसकी क्या विशेषता है? यह भारत का एकमात्र, अरे क्या बात है बैडलेयर, यह भारत का एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, एकमात्र तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है भारत का, तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है, काफी महत्वपूर्ण है और इसलिए इसको खूब पूछता है। ये केबुल लामजाओ, और ये किस झील पर है? ये किस झील में है? किस झील में? ये किस झील में है? अगला, निम्नलिखित में से भारत में सदाबहार वन कहां पाए जाते हैं? हाँ, लोकटक झील, लोकटक झील, very good, very good Imtiaz Khan, बहुत अच्छी आप लोग की तैयारी है। हाँ, लोकटक झील बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, एकदम बढ़िया बाबू, आप सभी का, आप सभी की तैयारी बहुत अच्छी है। तो इसमें से सदाबहार वन असम में पाया जाएगा, इसमें रेगिस्तानी वन पाया जाता है, रेगिस्तानी वन पाया जाता है इसमें राजस्थान में, या कंटीले वन, रेगिस्तानी वन या कंटीले वन भी कहते हैं उसको, कंटीले वन, रेगिस्तानी वन या कंटीले वन। पंजाब में तो वन बहुत कम है और उत्तर प्रदेश में पतझड़ वन पाया जाता है, ठीक है। अगला, यॉर्कर शब्द का प्रयोग किया जाता है किसमें? अमृता मनी, गुड इवनिंग बाबू, गुड इवनिंग। बड़ा बढ़िया प्रश्न है यॉर्कर, आप लोग तो, तो इसको एकदम, हाँ, इंडिया का फर्स्ट नहीं, एकमात्र है रंजीत जी, इंडिया का एकमात्र नेशनल पार्क है, राष्ट्रीय उद्यान है यॉर्कर। यॉर्कर गर्दा, गर्दा शाहीन तारा सब लोग का गर्दा, एकदम गर्दा। यॉर्कर क्रिकेट में वो जो, अच्छा यॉर्कर बॉल कौन डालता है? यॉर्कर बॉल कौन डालता है? स्पिनर की फास्ट बॉलर, कौन यॉर्कर डाल सकता है? एस, स्पिनर डालता है कि फास्ट बॉलर डालता है? कौन डालता है यॉर्कर? अगला, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए मिलता है कहां?
न्यूक्लियस के बाहर डीएनए कहां मिलता है? हाँ फास्टर डालता है, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हाँ फास्ट, स्पिनर नहीं, स्पिनर नहीं, फास्टर डालता है। यॉर्कर माने बॉल को घुमा देना। हाँ ये जो है एकदम पैर के पास पटक देना, एकदम पैर के पास पटक देना ताकि बैट्समैन हड़बड़ा जाए। हाँ अच्छा, यॉर्कर बॉल फास्टर डालता है ना, या मीडियम पेसर डालता है? हम्म बिल्कुल सही है, न्यूक्लियस के बाहर डीएनए। और बहुत सारे खिलाड़ी यॉर्कर पर सिक्स मारते हैं, बहुत सारे खिलाड़ी होते हैं यॉर्कर पर सिक्स मारते हैं, और नहीं तो यॉर्कर तो विकेट भी ले लेता है। निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? हाँ बिल्कुल बिल्कुल दीपू जी, बिल्कुल हम भी बोले। हाँ निम्नलिखित में कौन सी नदी डेल्टा नहीं बनाती? क्या बात है, क्या बात है, अभी हम लोग बात किए, अभी हम लोग बात किए ताप्ती, अभी हम लोग बात किए कि ताप्ती डेल्टा नहीं बनाती। क्या अगला प्रश्न, विक्रम संवत किस शासक ने आरंभ किया था? विक्रम संवत किस शासक ने आरंभ किया था? विक्रम संवत किस शासक ने आरंभ किया था? हाँ शाहीन तारा मैं करंट अफेयर्स लेकर के आ रहा हूं, शाहीन तारा मैं लेकर के आ रहा हूं करंट अफेयर्स। विक्रम संवत किस शासक ने, विक्रम संवत किस शासक ने आरंभ किया था? इसमें आंसर होगा ऋतु पाठक, अफसर बिटिया, बिल्कुल सही। अफसर बिटिया का आंसर सब, अफसर बिटिया ने केवल जवाब दिया, ई होगा। ये 57 बीसी में, 57 बीसी में एक विक्रमादित्य नाम का शासक था, ये विक्रमादित्य नाम का शासक था जिसने विक्रमी संवत चलाया था शकों को पराजित करने के बाद। शकों को पराजित करने के बाद 57 बीसी में एक विक्रमादित्य शासक ने चलाया था, विक्रमादित्य। हाँ सम्राट विक्रमादित्य, वो अलग विक्रमादित्य था, ये 57 बीसी में चलाया था, ईसा पूर्व में चलाया था। ये जो विक्रमी संवत है और ये भारत का प्राचीनतम संवत में से एक माना जाता है। आप लोगों को मैं बता दूं, भारत में विक्रमादित्य नाम के कितने शासक हुए हैं?
भारत में विक्रमादित्य नाम के कितने शासक हुए हैं? भारत में विक्रमादित्य नाम के कितने शासक हुए हैं बताइए? भारत में विक्रमादित्य नाम के कितने शासक? हाँ एकदम बाबू, अफसर बिटिया बहुत बढ़िया बाबू एकदम। भारत में विक्रमादित्य नाम के 24 शासक हुए हैं, 24 शासक हुए हैं। और अंतिम विक्रमादित्य शासक, और अंतिम विक्रमादित्य शासक हेमचंद्र विक्रमादित्य था, हेमचंद्र विक्रमादित्य था, हेमचंद्र विक्रमादित्य, और इसे हेमू कहा जाता है। अंतिम, अंतिम था हेमू। अकबर के समय ये पंद्रह सौ पंद्रह ये जो है पंद्रह सौ छप्पन में ये पानीपत के द्वितीय युद्ध में पराजित हुआ और मारा गया। पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत के द्वितीय, ये अंतिम विक्रमादित्य शासक था, अंतिम, ये अंतिम विक्रमादित्य शासक। तो विक्रमादित्य अब तक जो है 24 शासक हुए हैं। क्लियर? क्लियर बाबू? अगला, निम्नलिखित में से कौन प्रधानमंत्री बनने से पहले मुख्यमंत्री नहीं रहे? अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से कौन प्रधानमंत्री ऐसे हैं जो किसी राज्य के मुख्यमंत्री नहीं थे, कभी नहीं बने लेकिन प्रधानमंत्री बने? कौन ऐसे निम्नलिखित में से कौन से प्रधानमंत्री बनने से पहले मुख्यमंत्री नहीं रहे? हां, जैनब खान का सही है, जैनब खान, रोशन कुमार, गुलजारी लाल नंदा, बिल्कुल जैनब खान और रोशन कुमार का सही है। ये यूपी के मुख्यमंत्री रहे थे। ये जो है बंबई प्रांत जो था, यानी कि गुजरात और बंबई के मुख्यमंत्री रहे थे गुजरात के। एच डी देवगौड़ा कर्नाटक के मुख्यमंत्री रहे थे। ये दो बार प्रधानमंत्री बने, कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने, दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने। एक बार जब जवाहरलाल नेहरू की मृत्यु हुई थी तब, और एक बार जब लाल बहादुर शास्त्री जी की मृत्यु हुई थी तब। ये दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री बने थे, लेकिन ये कहीं के मुख्यमंत्री नहीं थे। क्लियर है? अगला, निम्नलिखित में से कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? अगला प्रश्न है आपके सामने, निम्नलिखित में से कनिष्क की राजधानी कौन सी थी? कनिष्क की राजधानी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। कनिष्क की राजधानी पुरुषपुर या पेशावर थी। और इसकी दूस, दूसरी राजधानी कहां थी? कनिष्क की दूसरी राजधानी कहां थी बताइएगा। कनिष्क की पहली राजधानी पेशावर थी, कनिष्क की दूसरी राजधानी कहां थी? कोई बताए कनिष्क की दूसरी राजधानी, कनिष्क की दूसरी राजधानी कहां थी? वाह इम्तियाज खान, बिल्कुल बिल्कुल, कनिष्क की दूसरी राजधानी मथुरा थी, Mathura. Very good Imtiaz, very good very good. नहीं नहीं, सियालकोट तो उसकी जो है वो हूणों की राजधानी थी, सियालकोट हूणों की राजधानी थी। शिक्षित व्यक्तियों को विकासशील देशों से विकसित देशों की ओर पलायन क्या कहलाता है? शिक्षित व्यक्तियों का, शिक्षित व्यक्तियों का विकासशील देशों से विकसित देशों की ओर पलायन क्या कहलाता है? शिक्षित व्यक्तियों का विकासशील देशों से विकसित देशों की ओर पलायन क्या कहलाता है बताइएगा। शिक्षित व्यक्तियों का विकासशील देशों से विकसित देशों की ओर, वाओ माधुरी कुमारी, बहुत बढ़िया, एकदम बढ़िया बाबू, एकदम सही, सब कोई, सबका सही है, सबका सही है, एकदम प्रतिभा पलायन या ब्रेन ड्रेन। और खास करके भारत से प्रतिभा पलायन इतना महत्वपूर्ण है कि भारत सरकार का बहुत सारा जो है वो खर्चा आईआईटीएन और मेडिकल को बनाने में, एक मेडिकल स्टूडेंट को पढ़ाने में, एक आईआईटीएन स्टूडेंट को निकालने में करोड़ों रुपया भारत सरकार का खर्चा होता है। और ये जब पढ़ लेते हैं तो यूएसए और विकसित देशों में भाग जाते हैं, इन्हीं को ब्रेन ड्रेन कहा जाता है। ओ migration of educated person from developing countries to developed countries is called, ठीक तो है नहीं? हाँ। हिस्टोरिका नामक प्रसिद्ध रचना किसकी है? हिस्टोरिका नामक प्रसिद्ध रचना किसकी है? बिल्कुल बिल्कुल इम्तियाज खान, बिल्कुल। हिस्टोरिका किसकी रचना है? हिस्टोरिका नामक प्रसिद्ध रचना किसकी है?
बिल्कुल सही है, हेरोडोटस की रचना है और ये इतिहास के पिता माने जाते हैं, फादर ऑफ हिस्ट्री, इतिहास के पिता कहा जाता है हेरोडोटस को। और यूनान के ये थे और इन्होंने ही इतिहास पर पहली पुस्तक हिस्टोरिका की रचना की। यह इतिहास की पहली पुस्तक है। हेरोडोटस ने इतिहास, इनको इतिहास का पिता कहा जाता है और यूनान के थे। निम्न में से कौन कांग्रेस का कभी अध्यक्ष नहीं बने? निम्न, एक चीज और जरा बता देते आप लोग, एक चीज और जरा बता देते कि इसमें भारत का वर्णन क्या है, इसमें भारत का क्या वर्णन किया गया है? हेरोडोटस में भारत का क्या वर्णन किया गया है? इसमें भारत पर, भारत पर प्रथम विदेशी आक्रमण, प्रथम विदेशी आक्रमण कब हुआ था उसका वर्णन है। भारत पर प्रथम विदेशी आक्रमण कब हुआ था उसका वर्णन है हिस्टोरिका में। कब हुआ था भारत पर पहला विदेशी आक्रमण? भारत पर पहला विदेशी आक्रमण कब हुआ था? भारत पर पहला विदेशी आक्रमण 518 ईसा पूर्व में हुआ था, 518 ईसा पूर्व में हुआ था और इसका वर्णन हेरोडोटस ने किया है हिस्टोरिका में। 518 ईसा पूर्व, ईसा पूर्व, ईसा पूर्व, 518 ईसा पूर्व। दूसरा विदेशी आक्रमण 323 ईसा पूर्व, 326 ईसा पूर्व। दूसरा विदेशी आक्रमण 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने किया था, सिकंदर ने किया था। पहला विदेशी आक्रमण ईरान के शासक दारा प्रथम ने किया था, दारा प्रथम, ये हखमनी वंश का था और इसी का वर्णन इसमें किया गया है हिस्टोरिका में, इसी का वर्णन किया गया। क्लियर है? पहला किया था दारा प्रथम या डेरियस प्रथम ने, या डेरियस प्रथम ने, डेरियस प्रथम ने। यह भारत पर पहला विदेशी आक्रमण था और इसका पहली बार उल्लेख हिस्टोरिका में हुआ, इसका पहली बार उल्लेख हिस्टोरिका में हुआ था। यह बहुत महत्वपूर्ण है कि हिस्टोरिका में भारत का पहला, भारत का पर विदेशी आक्रमण का उल्लेख है, जो दारा फर्स्ट ईरान का शासक था, हखमनी राजवंश का शासक था, उसका उल्लेख है। तो ये हेरोडोटस ने भारत का वर्णन किया है, हेरोडोटस ने भारत का वर्णन। खूब खुश रहिए ऋचा कुमारी। निम्न में से कौन कांग्रेस का कभी अध्यक्ष नहीं बने? निम्न में से कौन कांग्रेस का कभी अध्यक्ष नहीं बने? निम्न में से कौन, निम्न में से कौन, निम्न में से कौन कांग्रेस के कभी अध्यक्ष नहीं बने? अरे महात्मा गांधी 1924 में 1924 में कांग्रेस के बेलगांव अधिवेशन के अध्यक्ष थे। हाँ, बेलगांव में कांग्रेस के अध्यक्ष बने। गोपाल कृष्ण गोखले 1905 में अध्यक्ष बने। दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी 1906 और एक 1988 वगैरह में थे। सुरेंद्रनाथ बनर्जी भी बने। नहीं, इसमें सभी कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। क्या? हाँ, इसमें सभी कांग्रेस के अध्यक्ष बने थे। ई होगा, ई होगा। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल। अगला, सती प्रथा का उन्मूलन किसके सहयोग से हुआ? ए नहीं बने थे, ए नहीं बने थे। अच्छा, आप देख लेते हैं, इसको देख लेते हैं, ये सुरेंद्रनाथ बनर्जी वाला देख लेते हैं। हाँ, सुरेंद्रनाथ बनर्जी वाला देख लेते हैं। ओके, सती प्रथा का उन्मूलन किसके सहयोग से हुआ था? सती प्रथा का उन्मूलन राजा राम मोहन राय। राजा राम मोहन राय का जन्म शताब्दी मनाया जा रहा है 250वां। राजा राम मोहन राय का 250वां जन्म शताब्दी मनाया जा रहा है, देखिएगा इसको, 250वां जन्म शताब्दी मनाया जा रहा है, 250वां जन्म दिवस इनका मनाया जा रहा है, 250वां जन्म दिवस। ये जो है बहुत महत्वपूर्ण है, देखिएगा राजा राम मोहन राय का। बैडलेयर वही तो बोले कि बनर्जी में कंफ्यूज हैं। ब, हाँ बैडलेयर जी बनर्जी में कंफ्यूज हैं, उसको हम बता देंगे कल, ठीक है ना। बनर्जी वाला में हम भी कंफ्यूज हैं, उसको हम कल बना देंगे, बता देंगे। मुगल और मेवाड़ के बीच संधि, हमको भी लगता है ये होगा। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, हाँ ये भी हो जाएगा इम्तियाज जी। हाँ सुरेंद्रनाथ बनर्जी वाला हम देख लें, थोड़ा कंफ्यूज है उसमें। हाँ, मुगल और मेवाड़ के बीच संधि कब हुई थी? मुगल और मेवाड़ के बीच संधि कब हुई थी?
ये संधि किसके किसके बीच हुई थी? ये संधि किसके किसके बीच हुई थी? ये संधि किसके किसके बीच हुई थी? ये संधि किसके किसके बीच हुई थी? मुगल और मेवाड़ के बीच संधि किसके किसके बीच हुई थी? Very good very good. Rana, Maharana Amar Singh, Maharana Amar Singh, Amar Singh Maharana Pratap के पुत्र थे और जहांगीर के बीच, जहांगीर के बीच। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ हाँ हाँ, अगला अगला, अलीगढ़ की संधि का संबंध किससे है? अलीगढ़ की संधि का संबंध किससे है? अलीगढ़ की संधि किससे का संबंध किससे है? सही राकेश जी, सही है बाबू, ठीक है, धन्यवाद राकेश जी, राकेश जी धन्यवाद, राकेश जी धन्यवाद बाबू। अलीगढ़ की संधि, गजब, हाँ अलीनगर की संधि, very good very good very good, Alinagar की संधि एकदम सही, अलीनगर की संधि सही है, सही है, अलीनगर की संधि। जय हिंद मोहित कुमार जी, जय हिंद बाबू, जय हिंद बाबू, जय हिंद। अलीनगर की संधि का संबंध किससे है? हाँ हाँ बिल्कुल, ईस्ट इंडिया कंपनी और सिराजुद्दौला, एकदम सही, एकदम सही। गर्दा, गर्दा है, गर्दा। अगला प्रश्न है, यज्ञ की देखरेख कौन करता था? यज्ञ का निरीक्षण कौन करता था? ऋग्वैदिक काल में यज्ञ का निरीक्षण कौन करता था? 69, प्रश्न संख्या 69।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ब्रह्मा, ये ब्रह्मा निरीक्षण करता था, बिल्कुल सही, ब्रह्मा, ब्रह्मा निरीक्षण करता था। और ये जो है ये किस वेद का था? ये होता ऋग्वेद का था, ऋग्वेद। ये ब्रह्मा अथर्ववेद का था, अथर्ववेद का था। ये उद्गाता जो था सामवेद का ब्राह्मण था। और ये अघरवा, अघरवा ये जो है यजुर्वेद का ब्राह्मण था, यजुर्वेद का ये ब्राह्मण था। क्लियर है? तो ऋग्वेद का होता एकदम एकदम सही, एकदम सही, हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल बाबू बिल्कुल एकदम सही। होता ऋग्वेद का था, ब्रह्मा अथर्ववेद का था, उद्गाता सामवेद का था, और अघरयु, इसको अघरयु बोलते थे, अघरयु जो है वो यजुर्वेद का था। क्लियर? बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, गर्दा स्टूडेंट हैं आप लोग जी। बहुत मेरा सौभाग्य है कि ऐसे गर्दा स्टूडेंट आप लोग, इतने अच्छे जानकार स्टूडेंट, लेकिन मजा आएगा आपके जैसा गर्दा स्टूडेंट और मेरे जैसा Educator और अनअकैडमी जैसा platform अगर तीनों मिले तो गर्दा हो जाएगा, गर्दा हो जाएगा, गर्दा एकदम एकदम बाबू। अनअकैडमी पर Subscription एकदम आसान है, आप जाइए वहां platform पर, आपको bpsc कैटेगरी में जाइए, वहां गेट Subscription लिखा है, उसको आप सब्सक्राइब कीजिए। टाइम पूछेगा कितने समय के लिए आप लेना चाहते हैं, आप जो है उसके बाद पेड कीजिए और Subscription लीजिए। क्या बात है, गर हाँ मोहम्मद खालिद, मोहम्मद खालिद खूब खुश रहिए बाबू, खूब खुश रहिए एकदम। सुलह एक कुल की नीति किसने अपनाया था? अगला प्रश्न है आपके सामने, सुलह एक कुल की नीति किसने अपनाया था? सुलह एक कुल की नीति किसने अपनाया था? सुलह एक कुल की नीति किसने अपनाया था? हाँ, सुलह एक कुल क्या था? सुलह एक कुल क्या था? क्या सुलह एक कुल का अर्थ क्या होता है? आप बताएं, सुलह एक कुल का अर्थ क्या होता है? अकबर ने इसको जो है चलाया था। हाँ, सुलह एक कुल का अर्थ क्या होता है बताइए? सुलह एक कुल का अर्थ क्या होता है? सुलह एक कुल का अर्थ होता है सबों के साथ शांति, सबों के साथ शांति। तो शांति के लिए पूरा प्रयास किसने किया था? सबों के साथ शांति के लिए सभी लोगों को मिला जुला कर चलने वाली जो है वो व्यवस्था किसने की थी? अकबर ने। इसीलिए अकबर ने जो है ये व्यवस्था की थी, धार्मिक सहिष्णुता की नीति अपनाया था। इसीलिए अकबर को राष्ट्रीय शासक कहा जाता है। अकबर को राष्ट्रीय शासक माना जाता है क्योंकि अकबर ने सुलह एक कुल की नीति अपनाया था और सबको मिला जुला के चलने की प्रवृत्ति अकबर में थी। ठीक है, इसको बोला जाता है सबों के साथ शांति। आप लोग मेंस दीजिएगा, इसमें क्वेश्चन आएगा। अकबर की धार्मिक नीति का बहुत महत्वपूर्ण पार्ट है सुलह कुल, मेंस में इस पर क्वेश्चन आता है। अगला प्रश्न, मंगल पांडे का संबंध किस इन्फेंट्री से था? मंगल पांडे का संबंध किस इन्फेंट्री से था? टेक सपोर्ट यूथ मस्ती जी, मैं इस पर जनरल साइंस अभी पढ़ा रहा हूं, जनरल साइंस और हिस्ट्री मैं पढ़ाता हूं, जनरल साइंस और हिस्ट्री मैं पढ़ाता हूं। मंगल पांडे का संबंध किस इन्फेंट्री से था? इन्फैक्ट्री नहीं होगा, इन्फेंट्री होगा, इन्फेंट्री होगा। किस इन्फेंट्री से था? किस इन्फेंट्री से था? तो मंगल पांडे का संबंध जो है चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री बंगाल, और मंगल पांडे ने इसी में विद्रोह किया था। सबसे पहला विद्रोह करने वाला। सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे माना जाता है? सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे माना जाता है? सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे माना जाता है? वेरी गुड बैडलेयर, गर्दा गर्दा गर्दा, एकदम गर्दा। क्या बात है, क्या बात है। सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक, सांप्रदायिक निर्वाचन का जनक किसे माना जाता है? हां बिल्कुल ये होगा लॉर्ड मिंटो। 1909 में पहली बार मार्ले मिंटो, मार्ले मिंटो सुधार जो था उसी से ना पहली बार मुस्लिमों को आरक्षण दिया गया। मुस्लिमों को विधान परिषद में आरक्षण दिया गया पहली बार, और पहली बार जो है यहीं से, यहीं से जो है सांप्रदायिक निर्वाचन आरंभ हुआ। हां, मार्ले मिंटो रिफॉर्म पहली बार जो है वो काउंसिल में मुस्लिमों को आरक्षण दिया गया और यहीं से शुरू होता है। निम्न में से कौन सुमेलित है? पढ़ लीजिए जरा, निम्न में से कौन सुमेलित है, पढ़ लीजिए।
निम्न में से कौन सुमेलित है? अभी तक एक भी सही नहीं हुआ, अभी तक एक भी सही नहीं हुआ। निम्नलिखित में कौन सुमेलित है? ये प्रांतों में नहीं, ये ये प्रांत में नहीं, केंद्र में द्वैत शासन लाया, ये केंद्र में द्वैत शासन लाया। यहां पर सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व नहीं बल्कि प्रांत में द्वैत शासन आया, प्रांत में द्वैध शासन आया 1919 में, प्रांत में द्वैत शासन आया। यहां पर केंद्र में द्वैत शासन नहीं आया, ये 1935 में आया। यहां पर सांप्रदायिक निर्वाचन, सांप्रदायिक निर्वाचन की बात हुई और ये सही है, आंसर होगा ये भारत परिषद अधिनियम पहली बार काउंसिल में सीट दिया गया। हां हां बिल्कुल बिल्कुल, पहली बार काउंसिल में सीट दिया गया, भारतीयों को के लिए काउंसिल में सीट दिया गया, अर्थात प्रतिनिधि सरकार की स्थापना का आरंभ यहीं से शुरू हुआ। अगला, वर्ष 2018 में फीफा विश्व कप किस देश में, किस देश ने जीता था? किस देश ने जीता था? अभी यही चलेगा। वर्ष 2018 में फीफा विश्व कप किस देश ने जीता था? हां इसी को ना, क्वेश्चन ऐसा है, क्वेश्चन ऐसा है, मैं इसीलिए प्रैक्टिस करा रहा हूं आप लोग को कि bpsc 67, ये मैं bpsc 67 के लिए आप लोग को प्रैक्टिस करा रहा हूं ताकि 67th में आप लोग गर्दा करें। हां एकदम सही है, फ्रांस ने जीता था, हमको लगता है जर्मनी को हरा के जीता था। क्या फ्रांस ने जर्मनी को हराया था? मुझे लगता है जर्मनी को हराया था। हां हमको लगता है जर्मनी को हराया था फ्रांस ने। अगला, अलकनंदा तथा भागीरथी नदी कहां आकर मिलती हैं? अलकनंदा तथा भागीरथी नदी कहां आकर मिलती हैं? अलकनंदा और भागीरथी वे बिल्कुल सही, और यहीं पर देवप्रयाग में जो है मिलती है, और यहीं से, यहीं से इन दोनों नदियों के मिलने के कारण यहीं से इसका नाम, यहीं से इसका नाम गंगा पड़ता है। अलकनंदा और भागीरथी मिलने के बाद नाम गंगा पड़ता है देवप्रयाग में, देवप्रयाग में। और रुद्रप्रयाग में ध्यान दीजिएगा, रुद्रप्रयाग में कौन नदी मिलती है?
अलकनंदा, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा प्लस मंदाकिनी मिलती है, अलकनंदा प्लस मंदाकिनी मिलती है रुद्रप्रयाग में। क्लियर है? हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, रुद्रप्रयाग में अलकनंदा और मंदाकिनी। कैसा लग रहा है पेपर? पेपर कैसा है बाबू, पेपर कैसा है? निम्न में से कौन सा मंडल सर्वाधिक गर्म होता है? निम्न में से कौन सा मंडल सर्वाधिक गर्म होता है? धन्यवाद बाबू अफसर बिटिया, धन्यवाद राकेश जी, धन्यवाद बाबू प्रियंका, धन्यवाद बाबू। और मैं कोशिश कर रहा हूं हंड्रेड क्वेश्चन लाने का, कम से कम एक हंड्रेड क्वेश्चन का सेट मैं लाऊं, और मैं टाइम उसके लिए, टाइम उसके लिए मैं निकाल रहा हूं। हंड्रेड क्वेश्चन मैं कोशिश कर रहा हूं कि लाऊं इस पर। निम्न में से कौन सा मंडल सर्वाधिक गर्म होता है? सर्वाधिक गर्म मंडल कौन सा होता है? क्षोभ मंडल तो हम लोग रहते हैं जिसमें। शाहीन तारा, शाहीन तारा एकदम सही है। सबसे गर्म होता है आयन मंडल। और आयन मंडल में पता है यहां पर तापमान इसके ऊपरी सीमा पर माइनस हंड्रेड डिग्री होता है, माइनस हंड्रेड डिग्री सी होता है। यहां पर तापमान समान रहता है, यहां समान रहता है। यहां पर तापमान औसत तापमान रहता है, यहां औसत तापमान कम तापमान रहता है। और यहां पर तापमान जो है लगभग लगभग पांच हजार डिग्री सी हो जाता है। यहां पर तापमान लगभग पांच हजार डिग्री सी होता है। इसीलिए आयन मंडल को उष्म मंडल भी कहते हैं। ध्यान दीजिएगा, आयन मंडल को उष्म मंडल भी कहते हैं, गर्म मंडल। क्लियर है? इसीलिए हाँ इम्तियाज बी बोले ना, क्षोभ मंडल जो पृथ्वी के सबसे, जो पृथ्वी के सबसे हम लोग के सतह के सबसे करीब है उसी को क्षोभ मंडल कहते हैं। और ये जो क्षोभ मंडल है ये पृथ्वी के सबसे करीब वाला मंडल, ये पृथ्वी के सबसे करीब वाला, और इसका ध्रुवों पर जो है, इसका ध्रुवों पर ये क्षोभ मंडल जो है इसका ध्रुवों पर ऊंचाई जो है आठ किलोमीटर होता है, आठ किलोमीटर ध्रुव पर, ध्रुव पर इसका ऊंचाई आठ किलोमीटर होता है। और विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई जो है, विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई विषुवत रेखा पर अठारह किलोमीटर होती है, अठारह किलोमीटर। ठीक है, ये पृथ्वी के सतह से सबसे नजदीक है और इसकी औसत ऊंचाई बारह किलोमीटर होती है। और सभी ऋतु मौसम से संबंधित सभी घटनाएं इसी में घटित होती हैं। क्लियर है? क्लियर है?
हाँ, कर्नाटक और महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिमी घाट को क्या कहते हैं? अगला प्रश्न है, कर्नाटक और महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिमी घाट को क्या कहते हैं? हाँ हाँ, जैनब खान, आइनोस्फीयर पर टेम्परेचर 5000 डिग्री सी पहुंच जाता है। हाँ हाँ, नहीं ना, ये गर्म कैसे होगा? ये सबसे कम तापमान वाला होता है ना। यहां यहां गर्म नहीं ना होता है, क्षोभ मंडल में गर्म नहीं ना, क्षोभ मंडल में जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तापमान कम होता जाएगा। हाँ, गुड इवनिंग मोहम्मद कैमुद्दीन जी, गुड इवनिंग बाबू। तो कर्नाटक और महाराष्ट्र में अवस्थित पश्चिमी घाट को क्या कहा जाता है? बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है, इसको सह्याद्री कहा जाता है, एकदम सही। तो आपको अगर bpsc की तैयारी करनी है, आप अगर अच्छे ढंग से तैयारी कर चुके हैं या आपको प्रैक्टिस सेट करनी है तो एक स्टैंडर्ड प्रैक्टिस सेट आपको मिलता है अनअकैडमी यूट्यूब चैनल पर। तो Unacademy BPSC के यूट्यूब चैनल पर आप सभी के लिए मैं लेकर के आया हूं ये गर्दा MCQ सीरीज। हाँ, ये बताइए निम्नलिखित में कौन सुमेलित नहीं है? हाँ, ये तो ये तो ये सिपकिला हिमाचल प्रदेश है, हिमाचल प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश सिपकिला, और इससे जो है वो तिब्बत में मार्ग जाता है, ये सुमेलित नहीं है। नाथुला सिक्किम में, रोहतांग सही है, अरुणाचल में बोमडीला सही है, सही है एकदम। अगला प्रश्न, किस अनुच्छेद के तहत, कृष्ण नहीं, किस अनुच्छेद के तहत नीति निर्देशक तत्व को न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जा सकता है? बहुत बढ़िया प्रश्न, वीवीआई वीवीआई। किस अनुच्छेद के तहत नीति निर्देशक तत्व को न्यायालय में चैलेंज नहीं किया जा सकता या नीति निर्देशक तत्व न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं होगा? प्रैक्टिस से हो जाएगा जैनब खान, प्रैक्टिस से हो जाएगा बाबू। किस अनुच्छेद के तहत नीति निर्देशक तत्व को न्यायालय में प्रश्नगत नहीं किया जा सकता, यानी वो बाद योग्य नहीं है, बिल्कुल सही, अनुच्छेद सैंतीस। और यह कहता है कि नीति निर्देशक तत्व न्यायालय में प्रवर्तनीय, न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं होगा, न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं होगा।
न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं होगा, प्रवर्तनीय नहीं होगा। यह कहता है कि न्यायालय में प्रवर्तनीय नहीं होगा। अनुच्छेद सैंतीस है ना, आप लोग जानते हैं। अनुच्छेद चालीस जो है पंचायती राज है, पंचायती राज है, आप लोग जानते हैं। अनुच्छेद सैंतालीस जो है शराबबंदी है, शराब वगैरह बंद करने के लिए है, शराबबंदी, ड्रग्स ये सब बंद करने का है। अनुच्छेद चौवालीस जो है वो समान सिविल संहिता है, समान सिविल संहिता है, समान सिविल संहिता है। क्लियर है? क्लियर है बाबू? राज्य निर्वाचन आयुक्त को कौन पदच्युत कर सकता है? बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है, वीवीआई, लाजवाब क्वेश्चन, लाजवाब क्वेश्चन। जो राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है, हाँ हाँ, इनफोर्सेबल बाय लॉ, हाँ कोर्ट, एकदम एकदम बहुत सुंदर क्वेश्चन है। राज्य निर्वाचन आयुक्त को कौन पदच्युत कर सकता है, कौन उसके पद से हटा सकता है, कौन उसके पद से हटा सकता है? प्रश्न संख्या, राज्य निर्वाचन आयुक्त को कौन पदच्युत कर सकता है? एकदम सही, हाँ, स्टेट इलेक्शन कमीशन, हाँ स्टेट इलेक्शन कमीशन को भी वही प्रक्रिया है, स्टेट इलेक्शन कमीशन को भी हटाने के लिए वही प्रक्रिया है। अगला, नहीं नहीं, गवर्नर नहीं हटाता है। हाँ, अगला प्रश्न, भारत में कितनी बार आपातकाल लागू हो चुका है? भारत में कितनी बार राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति गवर्नर करता है, लेकिन हटाने की प्रक्रिया उसको राज्य निर्वाचन आयुक्त की नियुक्ति गवर्नर करता है, राज्यपाल करता है, लेकिन हटाने की प्रक्रिया वही केंद्र वाली है। हां, भारत में कितनी बार आपातकाल लागू हो चुका है?
भारत में तीन बार आपातकाल लागू हो चुका है। उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ अड़सठ में हटा था, यह पहली, ठीक है। दूसरी उन्नीस सौ इकहत्तर और यह हटा था उन्नीस सौ सतहत्तर में, और तीसरी उन्नीस सौ पचहत्तर और यह भी हटा था उन्नीस सौ सतहत्तर में। ये दोनों एक साथ मिलकर हटा था, उन्नीस सौ सतहत्तर में एक साथ हटाया गया। क्लियर है? अगला, संविधान के उद्देशिका में किस मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं है? हां, संविधान के उद्देशिका में किस मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं है? संविधान के उद्देशिका में किस मौलिक अधिकार का वर्णन नहीं है? खूब खुश रहिए शांतनु जी, खुश रहिए शांतनु जी, खुश रहिए बाबू। बिल्कुल सही है, आर्थिक स्वतंत्रता का वर्णन नहीं है, आर्थिक स्वतंत्र, इकोनॉमिक फ्रीडम का वर्णन नहीं है। अगला, भारत के राष्ट्रपति को किस प्रकार पदच्युत किया जाता है? भारत के राष्ट्रपति को किस प्रकार पदच्युत किया जाता है? भारत के राष्ट्रपति को किस प्रकार पदच्युत किया जाता है? बिल्कुल सही होगा, नहीं, संसदीय प्रक्रिया द्वारा, संसदीय प्रक्रिया द्वारा हटाया जाता है। अगला, संघात्मक सरकार में क्या होता है? शक्तियों का विकेंद्रीकरण, प्रांतों की श्रेष्ठता, केंद्र और राज्य में समानता, शक्तियों का एकत्रीकरण। क्या होता है? कितना बढ़िया सवाल है, एक नंबर का सवाल है, लाजवाब सवाल। संघात्मक सरकार में क्या होता है? संघात्मक का मतलब क्या होता है? प्रश्न संख्या 84, प्रश्न संख्या 84, क्या बात है। हां हां हां, शक्तियों का विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन, हां ये ना होगा, शक्तियों का विकेंद्रीकरण ना, शक्तियों का विकेंद्रीकरण ना होगा। अगला प्रश्न, चिली का चुकीमाता खाने किसके लिए प्रसिद्ध है? चिली की, चिली की चुकीमाता खाने किस लिए प्रसिद्ध है? चिली की चुकीमाता खाने किस लिए प्रसिद्ध है?
चिली की चुकी माता खाने, चिली किस लिए, किसके उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है चिली? अरे चिली कॉपर के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है, तो कॉपर होगा। कॉपर के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है तांबा। निम्न में कौन सही नहीं है? निम्न में कौन सही नहीं है? प्रश्न संख्या 86, प्रश्न संख्या 86, क्या लग रहा है 86 का सी होगा। उत्तर प्रदेश में कौन सी मिट्टी है? जलोढ़ है ना। उत्तर प्रदेश में जलोढ़ मिट्टी है ना, पीट मिट्टी यहां से कहां से आएगी? उत्तर प्रदेश में पीट मिट्टी कहां से आएगी? जलोढ़ मिट्टी ना होगी। हाँ बिल्कुल जैनब खान एकदम सही है। हाँ ये कांच है, कांच, क्राच नहीं, कांच। कांच का गहरा नीला रंग किस कारण होता है? कांच का गहरा नीला रंग किस कारण होता है? क्वेश्चन भाई थोड़ा स्टैंडर्ड रहता है मेरा। कांच का गहरा नीला रंग किस कारण होता है? वे, very good bad layer, very good, very good, वाह क्या बात है। कोबाल्ट ऑक्साइड, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, cobalt oxide, cobalt oxide. Amoeba किसमें भोजन ग्रहण करता है? अमीबा किसमें भोजन ग्रहण करता है? अमीबा किसमें भोजन ग्रहण करता है? एकदम सही, एकदम सही, कुटपाद से एकदम सही, एकदम गर्दा, एकदम। इनमें से सबसे कम प्रदूषण किससे होता है? इनमें से सबसे कम प्रदूषण किससे होता है? इनमें से सबसे कम प्रदूषण किससे होता है? एकदम बढ़िया, सबसे कम प्रदूषण सीएनजी से होता है, एकदम बढ़िया, सबसे कम प्रदूषण सीएनजी से होता है, एकदम अच्छा। प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया था? प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया था?
प्रकाश का तरंग सिद्धांत किसने दिया था? Very good very good very good very good Huygens ने, हाइगेंस ने, इन्होंने प्रकाश का कण सिद्धांत दिया था और इन्होंने प्रकाश का फोटॉन सिद्धांत दिया था, इन्होंने फोटॉन सिद्धांत दिया था, इन्होंने कण सिद्धांत दिया था और हाइजन ने। तो यहीं तक रहने दें क्या? यहीं तक रहने देते हैं, फिर कल पढ़ेंगे हम लोग क्या, है ना? तो यहीं तक रहने देते हैं और कल फिर हम लोग देखेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को, यहीं तक रहने देते हैं और इस क्वेश्चन को हम कल देंगे, इस क्वेश्चन को हम कल देंगे। तो ये जो है crack BPSC with India's largest learning platform Unacademy है। हाँ कल एक दो दिन में हंड्रेड लाएंगे, हाँ एक दो दिन में हंड्रेड लाएंगे। हाँ कौशल्या शर्मा क्वेश्चन पूछिए, कौशल्या शर्मा क्वेश्चन पूछिए, हंड्रेड लाएंगे, हंड्रेड लाएंगे। तो इंडिया लार्जेस्ट लर्निंग platform ये 68 bpsc के लिए भी हम लोग तैयारी शुरू करा दिए हैं और 68 bpsc के लिए टेस्ट सीरीज भी शुरू हो गया है। सचिवालय सहायक के लिए अपने यहां 10 तारीख को आज हुआ test series. bihar si constable के लिए भी यहां पूरा जम के चल रहा है। 67th bpsc के लिए फुल टेस्ट प्लस में खूब चल रहा है तेजी से। यहां जो है bpsc हेड टीचर के लिए भी हम लोग टेस्ट ला रहे लाए हैं, है ना। bihar si प्रीलिम्स के लिए भी अनअकैडमी पर टेस्ट चल रहा है, Bihar constable plus test series भी चल रहा है। और इस तरह जो है आप प्लस जो यहां का ये होता है। धन्यवाद बाबू, धन्यवाद। और हमेशा गर्दा रहेगा, हमेशा गर्दा रहेगा। यहां पर झरंगा प्रश्न आपको नहीं मिलेगा, स्टैंडर्ड प्रश्न मिलेगा। और आप लोगों का उद्देश्य अगर एसडीएम डीएसपी बनना है तो आप जरूर मेरे से जुड़ेंगे और आप लोग अधिक से अधिक लाइक और शेयर करेंगे, आप लोग अधिक से अधिक लाइक और शेयर करेंगे। तो इस प्रकार जो है बहुत शानदार ये चलता है। यहां पर bihar police की तैयारी आप बहुत कम पैसे में यहां कर सकते हैं। यहां देखिए एक बैच जो है वो 67th bpsc के लिए MCQ बैच आया है। इसमें आप जो है बहुत बढ़िया 67th की तैयारी कर सकते हैं और बहुत बढ़िया प्रैक्टिस कर रहे हैं, कर सकते हैं। वेलकम बाबू, वेलकम बाबू। हाँ लाइव क्लास भी होता है सोनम यादव bihar police के लिए, bihar si के लिए, है ना, लाइव क्लास भी होता है। आप लोग आइए और बहुत बढ़िया जो है ये तैयारी कीजिए आप लोग, बहुत शानदार चल रहा है। इसके बाद विजय bpsc 13 को एक हमारा नया बैच आ रहा है, हम लोग का 13 को अनअकैडमी पर फाउंडेशन बैच आ रहा है। आप सभी से निवेदन है इस फाउंडेशन बैच में जुड़े और आप मेरा कोड अजय YT live, आप मेरा कोड अजय वाईटी लाइव का प्रयोग करें और अनअकैडमी से जुड़े। मैं आप आ, आपको आ, कहना चाहता हूं कि अनअकैडमी इंडिया का largest learning platform, BPSC prelims, BPSC mains, Bihar Bihar BPSC headmaster, CDPO, Bihar head teacher और बी बीपीएस बीएसएससी सचिवालय सहायक सबके लिए जो है, और यूपीपीएससी और यूपीएसएससी तथा bpsc का कंबाइंड कोर्स आप ले सकते हैं। और इस कंबाइंड कोर्स में भी आप मेरा कोड जो है अजय वाईटी लाइव आप प्रयोग करके और जुड़ सकते हैं आप अनअकैडमी के साथ। तो प्लीज आप अनअकैडमी के साथ जुड़िए। और ये जो है आप कैसे Subscription लेंगे, तो आप आएंगे और यहां पर जो है आप Subscription का लिखा हुआ है गेट Subscription कहेंगे और आप मेरा कोड यूज करेंगे तो 10% आपको छूट मिलेगा। ये अजय वाईटी लाइव ये मेरा कोड है और आप यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब करें, आप यूट्यूब पर हमें सब्सक्राइब करें, आप जो है डाउनलोड करने के लिए क्यूआर कोड का प्रयोग करें। तो इस तरह गुड नाइट बाबू, गुड नाइट आप सभी को, और मिलते हैं कल। बहुत बहुत धन्यवाद। हम अगले क्लास में, और मैं आप लोगों को बताता हूं कि हम लोग कोशिश करेंगे हम कि 100 क्वेश्चन लेके आए। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।